नवश्कार आपने प्रहल्ला बोल और मैं हूँ आपके साथ स्वाती विश्रा आज अब बात करेंगे एक ऐसे होस्पिटल की जहां डॉक्टर्स की लापरवाही की वजह से एक मरीज की जान चली गए जिहां जहां एक तरफ पुरा देश आज कोरोना महमारी से लड़ रहा है जहां एक तरफ डॉक्टर राद दिन महनत कर दे लोगों को बचाने का प्रयास कर रहे हैं वही जयाकोर के रेजन होस्पिटल जो की सांगा नेर में इस्थित है जूटे आसवासन दे कर एक परिवार से उसके क्रिटिकल बेटे को एड्मिट तो कर वालिया लेकिन जब बात आए इलाज की और उसके देखरें की तो वही हॉस्पिटल का एक भयावा और लापरवाह रूप नजर आए इस लापरवाही की वज़ा से एक मरीज की जान चली वे यह हॉस्पिटल रीजन हॉस्पिटल यह लोग कोविट के नाम पे लोगों को पागल बना रहे हैं यह उन अगल है यह यहां डॉक्टर से आपके बाद है आपके बास सारे इंजक्शन है और वेंटिलेटर है वोला मेरे पास सारी में उस्ता है यह मामला है जैपुर का जैपुर के सांगानेर में स्थित रीजन हॉस्पिटल जहां एक परिवार को छूटे आस्वासन देकर पेशन को एडमिट कर लिया गया और बिल के नाम पर करीब 7-8 लाक रुपए भी वसूल लिये लेकिन जब बारी आई सुविदा विवस्था और मरीज के इलाज की तो हॉस्पिटल बिलकुल लापरवाह नजर आया क्रिटिकल कंडिशन के मरीज की देख रेक के लिए डॉक्टर नदारत नजर आया वही नर्स और वाट बॉई की भी कमी देखी गई वही पूर्ट वाज़ा से एक मासून की जान चली गई लिए अगर आपके शांगाने के ऑस्पिटल गी जो अपना पो टॉप क्लास के एक रिश्पूर्ट करने के लिए है एक सिंगल डॉक्टर निया कोई अमर्जनसी डॉक्टर नी रिश्प्षन पे एक सिंगल आदमी निया अट्रिंडेंस के लिए लें लेंड लेंड लाइन से पोला प्लों उठाने के लिए तो लेंड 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 बढ़ाई आई पर दो पिपीगी अन्दर प्रड़ किट करूं जानुद करें सोरे नहीं पूलने किसीभी स्टाफ के अन्दर नहीं है ना तो रिष्टशन पे अंदर तो कोइट वाड चे अन्दर दो लगए हूं पीट नहीं है और ऊप और अब यह बोल रहे एकिनका प्रेशन ह nay रहा है वह जम्रेना प्रैश्ट कर रहे है जीनों ने फेंटाए थी ओर और भीडियो बनाकर समाज को यह सच्चाई से अवगत कराँ था जहां हमारे साथ चोड़ रहे हैं एड़ोकेट से जिन सेनी आई जानते हैं उनसे कि क्या है ये पूरा मामला जानकारी बताएंगे हमारी दर्शकों को क्या है ये पूरा मामला आप पूछिए में क्या है कि सांगानेर में इस हॉस्पिरल के पीछे एक फैमली रहती है जानकारी बताएंगे हैं और गार जैनी रहत अच्छी ड़ापटियर फैमली एंव एक्केस तारिक आज़ार खास उनोंने अपने डॉक्टर से यहां से पंसल करी ती उनका नाव अपने रिश्यव करके बता रहते हुँ हूं उन रॉक्टर से थार थारीके कि हमारे आज़ारी कि नियुक ऑमरी ए पर बारे पासमें सब कुछ बढ़री प्रवाइट है बाद में क्या हुआ इनका जो पेशेंट था जो दिडि बेटे थे उने ने इनके कहने पर दिल लिसे उसको यहां पे शिप्ट करवा दिया बहुत च्रिटिक्ल कंडिशन दी वह बनना यहां पर पहले अप्डेट है करा गया बार-बार में उनको फोकुस करें कि सरा प्रेमेंट करवा दीजिया प्रेमेंट करवा दीजिया इवन पास में अभी एक और इन्फरमेशन है उनकी फैमली से उस बने ने लग रहा है कि पैसों की वज़ा से डॉक्तर ने कहीं कुछ ना परवाही पर चुप पर चुके हैं पैसे में हमेशा ही आगे रहते हैं लेकिन के मामले में जैसे कि मैंने आपको वीडियो दिखाया था आई सी ओर नर वहां पर इक सिंगल ना तो कोई डॉक्टर था ना कोई नर्सेस थी ना कोई बाहर गाट ता जो हमें रोप सकी पूरा का पूरा किसी भी कोई चीज के फासिलेटी नहीं पर तवाहिया से बिखिरी पड़ी है और अंदर पूरी गंदगी हुई बड़ी आई सी के अंदर हमेशा आईजीन रहता आपको पता है और कोविड के मामले में वैसे भी हमेशा इनको है रखने रखने ज़िए शुट प्रॉपर क् करफें पार्माला नकीश उससरे निकल लगर और तो चॉपर न इससुट निकल गए और ई। पहरे है उसने वोड्यण करके सैंऊं की ऐधा अश्म मुझे झन के युदि कर दिये ही अधिनों उससे रॉत हे सिर्फ कर दीज जियी यहां पर टेस ऊPS नामट अब्टे नही वो वोई जाइड वी वोग पास में रखावा है जो बरने वाला था उसका डाइन डिकलेशन यह था कि मुझे इस ऑस्पिलेजर शिफ करवा दीजिए लेकिन फैमली डेडिवी थी उनको यह लगा कि इस प्रिटिकल कंडिशन अगरिया इसको शिट किया तो क्या पता कुछ औ सब्सक्राइब करें तो अभी क्या अभी क्या कोई एक्षन देने का सोच रही है या फिर ऐसे आपका और अभी जहां एक महमारी की वजह से पुरा देश विश्वास की कभी से जूच रहा है वहीं दूसरी और हॉस्पिटल की अगर ऐसे ही खबरे आती रही तो आखित आम जन्ता किस ओर चाहेगी आखित कब तक डॉक्टर्स की लापरवाही की बजह से इसे ही जान जाते रहे हल्ला बोल देया आज के लिए वस इतना ही देशों दुनिया की तमाम खबरों के लिए जोड़े रही है हमारे साथ वहीं कबर फुलेरा से जहां शेतर में लगातार कोरोना का ग्राब बढ़ता नजर आ रहा है लोग अभी भी नहीं समझ रहे अपनी जम्मेदारी फुलेरा शेतर में आज 57 नए कोरोना पोजिटिव पाए गए हैं दो दिन पूर फुलेरा समुदा एक स्वास्केन पर 157 लो अतार को बढ़ रहे कोरोना के ग्राफ को लेका चिकित्सा विभाग वपालिक का प्रिशासन आलाइट हो चुका है वाइक अगजापुर से जहां भाजपा की प्रवक्ता रागलार शर्मा ने कम्रेश प्रजापत के एंकाउंटर के मामले में निश्पक्षता की जाज की मांग की है बाड मेर में पुलिस के दौरा एंकाउंटर के दौरां कम्रेश प्रजापत की मृत्यू और उसके उपरांत कॉंग्रेस पार्टी के विधायक मदद प्रजापत के दौरा पुलिस एंकाउंटर की निश्पक्सता के उपर परसन वाचक चिन लगागा और सोशल मीडिया के एंकाउंटर के मामले में परदेश की जन्ता जाना चाती है कि क्या कमलेश परजापत के द्वारा पुलिस के उपर फाइलिंग की गई और यह दी फाइलिंग नहीं की गई तो एक तरीके से इस एंकाउंटर के अंदर नियथे व्यक्ति को मारना पुलिस की भूमी का वहें कब लाल सोट से आ रही है जहां कोविट सेंपलिंग पर फरजी मामला सामने आया है आपको बता दे कि यूवक के नाम और मुवाईल का गलत यूज कर रैपिड एंटीजन टेस्ट कर यूवक के मुवाईल पर मैसेज आया मैसेज में यूवक के मुवाईल पर आपिड एंटीजन टेस्ट का मैसेज आया रामकर पछोः अनिवासी विनोथ कुमार गौतम का के रहा है कि मैंने करवाया ही नहीं है रापिड एंटीजन टेस्ट के इस फरजी रिपोर्ट से लगता है कि कोविट सेंपलिंग के नाम पर यह बड़ा फरजी वाडा चल रहा युवक मिनोद कुमार गौतम ने लाल सूर। ब्लोक मुख चिकितसा अधिकारी धीरट कुमार सरमक को ये जानकारी दी है और भरही उन्हों उसने बताया कि ब्लोक मुख चिकितसा अधिकारी धीरट सलमक ने प्लित युवक से कहा कि दोसा जिले में ही नहीं होता, रापेड एंटीजन टेस्ट कोरोना सेंप्लिंग के नाम पर आखिर कौन कर रहा है घिरोनी हरकत रापिड एंटीजन टेस्ट के नाम पर कहीं लोग ठगी के शिकार तो नहीं हो रहे हैं इस ट्रेस्ट का यह मामला सरकार चिकितसा विबाग पर बड़ा सवाल या निशान खड़ा करता ह है फ्रितिवा की सपरजी मामली की जाच करने की मांग करा है है क्या मामला मामला यह रैपीड ऑन कीजन सेंपल क्लेकट एँर विनौत कुमार गंबीर है रेपिट एंटीजन टेस्ट दोसा जिले में कई भी नहीं होता है बलड के सेंपल के द्वारा किया जाता है अता आप एक एप्लिकेशन दे हम डिपार्टमेंट को चिठ्ठी लिखेंगे मामला कंबीर मानते हो इन्होंने इदायत दी कि आप दिये गए नियों का प पहुंचा है इस अस्तिति मुझे क्या करना चाहिए कुछ सूज नहीं पा रहा है यह मैसेज कवा है आपके पास यह मैसेज मेरे पास कल आया मेरे नाम से मेरे पंजीकरत मोबाइल नमबर आया जिसकी रजिस्ट्रेशन आइडी भी आई है दिरांग चोईस अप्रेल दोजा कारवाई की जाएगी ऐसे बिना किसी आइडी के कोई टेस्ट नहीं लिया जा सकता और दोसा जिली में ऐसा ट्रेस्ट भी संभावनी है यह ज्यादा तर रेल्वेस्टेशन एर्पोर्ट वीडवार्ड वाली जगह अपर लिया जाता है जो कि हमारे दोसा जिलें कई वीडि जूंडोगे जो अजारों व्यक्तियों को संक्रमित कर सकता है मेरी कौन सी आइडी ली कौन सा आधार कार्ड कुछ तो आडी ली होगी इसका मुझे पता नहीं है अब इस विसे में आपके अजाच करोने की मांग कर रहा है इस विसे में जाच होनी चाहिए ऐसे टैस्ट आन 2019 प्रोटोकॉल की पालना में दिन रात लगाई गई नाकाबंदी में गाइडलाइन का उलंगन करने वालों के विरुद विगत 24 घंटों में 407 करवाई कर 80,000 से भी जादा जुर्माना वसुला गया है और 138 वहानों को जब्ट किया गया है पुलिस अदिक्षक केसर सिंग स एक खावत के नेतित में धौलपूर पुलिस ने पिछले 24 घंटों में जिले भर में मास्क नहीं लगाने पर 41 व्यक्तियों पर 20,500 सारजनिक स्थारों पर ठूकने पर 24 व्यक्तियों से 48 और शोशल डिस्टेंसिंग की पालना करने पर 301 वक्तियों पर 31,000 रुपय का जुर् माना वसूल किया गया है वहीं पुलिस अदिक्षर केशर सिंग शेखावत में कोरोना महमारी के बढ़ते प्रकौप को देखते हुए जिला पुलिस को सक्त कारवाई करने के निर्देश जारी किये हैं बढ़ा वाज घानी लिवासी विजे मीना लेरी मीना के घर के घर के पास बिजली के तार टूटने से दो छपरों में आग लगई जी आग को बता दे कि जिस से काफि नुकसान हुआ है उसमें दो भैस जल गई चार पाई जल गी और भैसों का चारदा भी जल गया कुछ घरेलू समान एवं बरतन जलकर राख हो गए ग्रामिनों की मदद से आग पर काबू पाया गया और अंज जानवरों को सुरक्षित स्थान पर बंदवाया गया कोविड नाइंटिन को लेकर राख सरकार द्वारा एवं कें सरकार द्वारा पारित की गई गाइडलाइन पालना में पुलिस एवं प्रशासन ने प्लैग मार्श निकाला है पस्चमी राजोस्थान के अंटरास्टर शीमा से सटे बार्मेर जिले के उखन गड़रा रोट कस्वे में कोविड नाइंटिन के बरते क्रेज को लेकर स्थानिय प्रशासन एवं कुलिस सक्रिय रूप से प्लैग मार्श कर आम जनता से समझाइस कर रही है कि वो अपने घर अपने घरों में रहकर इस महमारी से बचाओ करें इतना ही नहीं गड़रा रोट तैसिलदार सवाई सिंग उज्वल गड़रा रोट थाना अधिकारी ओम प्रकास जांगू मैं पुलिस जापता गस्प द्वारा प्लैग मार्श कर गड़रा रोट की आम जनता से अपील की ज अनुसार गड़रा रोट कजवे में 11 बजे के बाद किसी प्रकार का आवगमन बंध है तथा अपने घरों में रहने के लिए पूलिस एवं प्रशासन द्वारा समय समय पर सजग रहकर अपील की जारी है वहीं खबर लाल सोट से आ लिए है जहां गाइडलाइन का उलंगन करने पर रामगड पचवारा में हाड़वेर की एक दुकान को सील कर दिया गया है पचवारा SDM सरीता मलोत्रा की कारवाई से मार्केट में खलबली मच गई है जहां कोरोना की गाइडलाइन का उलंगन करने वाली हाड़वेर मोटर पर 5000 रुपे का अर्थ दन लगाया गया है वही SDM सरीता मलोत्रा ने आगामी आदेश तक हाड़वेर की दुकान को सील कर दिया है SDM के दस्ते ने जन अनुशाषन पखवाडे के दोरान मार्केट में मोनिटरिंग की वह दस्ते को मार्केट में गुसते ही अनाधिकरित दुकानों में खलबली मच दे जन अनुशाषन पखवाडे की उपखण का दस्ता लोगों से पालना करवा रहा है वही कारवाई के दोरान उपखण अधिकारी सरीता मनुत्रा थाना अधिकारी सुबास चंच शर्मा, कनिर्शायक दीपक शर्मा, योगेश कुमार और पुलिस जापता मौजूद रहा अमीरा ने निर्भया की तरफ से चैपोर पुलिस की तरफ से समस्थ प्रदेश वास्यों को महावीर जैनती के सुबकामनाई देते हुए कहा कि हमें कोरोना के इस भयानक लहर को संक्रमन के इस तौर को खतम करने के लिए महावीर के सुधान पर चलना होगा खुद जीओ और औरों को भी जीने दो पर अमल करना होगा कि इस हे तौर बेवचा घर से पाहाण नहीं निकलना है सरकारी गाइडलाइन की पालना करना है मास्क लगा कर रखना है और बिना हाथो ये भोजन नहीं करना है खुद को भी बचाना है और औरों की जीवन को भी स बीवन में उतारना है और गरीब की मदद करनी है अपने पड़ोसियों की मदद करनी है सरकार की मदद करनी है अगरिम पंक्ति में खड़े होकर कुरुना कर्मवीर की मदद करनी है लगातार मास के लिए लोगों को जागरूप करना है वही माविर भगवार ने संसार को सत्य औ बड़ी करनी चाहिए भाइब सथ कारवाई की जाएगी कुछ तरफ लोगों ने लपर भाई भी वर्ठीर कोरोना की लहर ने हांकार मचा दिया है सुबा का समय हर व्यक्ति अपनी ज़रूरत का रासन पानी के लिए घर से निकलने डर्टे डर्टे निकलते हैं फिर भी सड़क पर आवाजाही रहती है शाम के समय सड़कों पर सन्नाटा पसर जाता है दूसरी तरब पुलिस विशासन भी जनता को सक्ती से आने जाने पर रोकती नजर आती है आला अधिकारी द्वारा प्लैग मार्च में निकाला गया जनता को हिदायर देते वे दूसरी तरब सुबा से के समय पुलिस SI होस्पिटल में कोरुना वैक्सिन की डोज लगवाने के लिए लंबी कतारे देखी गई जब उनसे News 19 की टीम ने पूछा तो उन्होंने कहा कि हम अपने आप आये हैं और हमें किसी प्रकार का डर नहीं है लोगों के दिलों में वैक्सिन को लेकर अब डर नहीं रहा इसी के चलते लोग टीका लगवाने का उत्सा अभी देखने को मिला तो आपको कोई डरवर सा लग रहा है कुछ गहबराट है आपके किसी के कहने पर आई हो या अपने मन से आई प्रदेश में कोरोना वाइरस के बढ़ते मामलों को देखते हुए इस दोरान उपखन अदिकारी रतनलार रेगर तहसिलदार डाला राम उपसरपाच एडवोकेट राम की शोर उचा मौझा मौझूद रहे देश्वर में एक मई से अठारवर्स के उपर के उम्र के लोगों के लिए अब कोरोना वैक्सिनेशन शुरू किया जाएगा देश में राज्यों की तरह राजस्थान जरकार ने भी निशुल टीका करन की घोशना की है इस पर करीब को 3,000 कड़ों रूपए का व्याय होगा लेकिन राजस्थान में एक मई से शुरू होने पर संशय के बादल चाहे हुए है राजस्थान में 15 मई के बाद ही शुरू होने के आशार ने राजस्थान में ठारवर्स के उपर के लोगों को निशुल टिका करन की घोशना के प्रटमेंट को भी 15 मई तक पूरा नहीं कर पा रहा है। इस स्थिभी में 18 वर्ष से 45 वर्ष के आयूब वर्ष को प्रदेश में वैक्सिनेट करने का कारेश सेरम इंस्टिूट के ओर से राजस्थान को वैक्सिंग उपलग करवाने पर ही निर्भर करता है। ऑक्सिजन है लेकिन उसे सप्लाई करने के लिए टैंकर परियाप मात्रा में उपलग नहीं है। उससे सुदूर जिले में ऑक्सिजन की परियाप मात्रा में सप्लाई नहीं हो पारी है। वही राजस्थान में कोरुना संकर्मन से हाखार थम नहीं रहा रविवार को फिर से प्रदेश भर में 15,000 से नए कोरुना पोजिटिव मिले है वही 24 कोरुना पेड़त मरीज अपनी जान से हाथ दो बैठ है रविवार को राजधानी ज्यापुर में रिकॉर्ड 345 नए कोरुना पोजिटिव मिले वही जोदपुर में 1400 से अधिक, अलवर में 1300, उदैपुर में 1100, कोटे में 701 और वही पाली में 600 से अधिक, सवाई मादोपुर में 609, नए केसेज आए हैं मौतों का आखड़ा भी डरावना ही चल रहा है रविवार को राजधानी ज्यापुर में 13, जोदपुर में 12, कोटा में 6, उदैपुर में 8 और सीकर, वभी का नेर में 55 मरीजों की मौत हो गई पिछले दो दिन से बंच शराब की दुकानों के खुलने का इंदजार कर रहे शराब प्रेमियों को शोमवार को जटका लगा है शराब थेका संचालकों ने राजसरकार की नहीं गाइडलाइन का विरोग करते हुए शोमवार को भी दुकानों को नहीं खोला इससे सराब लेने के लिए सुबस सुबस दुकानों कर पहुंचे लोगों को खाली हाथ लोटना पड़ा हाला कि दूसरी तरफ ठेकेदारों का कहना है कि सरकार ने शराब की दुकानों के खुलने का जोब वक्त धारित किया है उस समय शराब की विक्री नहीं होती सबस चुबस शराब लेने के लिए कौन आएगा वूपर से ठेके दारों को दुकान खोलने पर अपने कार्गेट के मुताबिक सरकार को रेवन्यू भी देना पड़ेगा दरसल सरकार के पिछले दुनों नई डाईडलाइन जाने की गई है जिसमें शराब की दुकानों को सुबद 6 से 11 तक खोलने का आदेश रारी किया है सरकार के लिए शराब रेवेन्यू का एक बड़ा स्रोथ है सरकार ने स्पैसले से सराब कारुबारी नाखुश है राज लेकर वेलफेर सोसाइटी के अध्यक्ष नीलेस मेवाडा ने बताया कि सरकार ने जो समय दिया है उससे सरकार ने अपने रेवेन्यू को सेफ कर लिया लेकिन हमारे लिए समस्या खड़ी कर दी है हमें इस गारेंटी शर्ट के तहट निर्धारित रेवेन्यू देना पड़ेगा जबकि सुबा कुछ बिक्री नहीं होती मेवाडा ने बताया कि हम सरकार को आज पातर बेज कर मान करेंगे कि हमें गारेंटी शर्ट के तहट याद छूट बतान करें क्योंकि इस बार लाइसेंस पी की बज़ाए ड्यूटी देनी पड़ेगी ये ड्यूटी सभी टैक्स में लाकर 50% तक है उधारन की तौर पर कोई शराब का ठेका एक करोण रुपए मूले में रिलाम हुआ है तो संचानप को 12 महिदे में एक निराशी के मूल की सराब डिपो से खरीद कर बेजनी पड़ती है और इसकी ड्यूटी सरकार को देनी पड़ती है आप सरकार से मांग करेंगे कि अगर सरकार गारेंटिट सर्थ में छोट दे तो अच्छा है राजस्तान में आज सोमवार से इमर्जेंसी को छोड़ निजी वाहन में एक जिले से दूसरे जिले में आवाचाही बंद कर दी गई है सबी जिलों की सीमाओं पर बॉर्डर सील कर दिये गए है वही सारजनिक परिवहन के अलावा निजी वाहनों को जीले से बाहर जाने पर रोक लगा दी गई है ग्रेय विवाद के निजी वाहनों पर लगाई गई बंदिश के कई सवाल खड़े हो रहे हैं नई गाईडलाइन में रोडवेज और निजी वसों में आदी सीटों पर यात्रों को बैट में क्यानुमती है लेकिन निजी वाहन जीले से बाहर नहीं जा सकते ऐसे में जनता सरकार से सवाल पूछ रही है कि आखिर हम ज्यादा सुरक्षित अपने निजी वाहन में या बसों में है या ज्यादा भीड़ होगी संप्रमन का डर जादा होगा या अव्यावारिक है डॉक्टर्स का भी यही कहना है कि बस क्या पेक्षादी जी वाहन अधिक सेफ है भारतपुर दौसा के सीवा में होते हुए मेंदिपुर्बाला जी पहुचे प्रेम सिंग ने कहा कि मैं अपने पैत्रिक गाउं से आस पास से आ रहा था लेकिन महवा पुलस ने उनके वाहन को दौसा में प्रवेश नहीं करने दिया बारिबारी परिस्थित्यों का हवाला देने के बाद बड़ी मुश्किल से प्रवेश दिया है ग्रेव वबाग के नई गाइडलाइन को लेकर कई सवाल खड़े हो रहे हैं वहीं जैपुट दौसा के बीच बस चलाने वाले वाहन चालक कमलेश मुणा ने बताया कि सरकार का यही आदेश आव्यवारिक तथा आमजन को परिशान करने वाला है मैंने जीवाहन से पत्मी के साथ स्वाधिश अमारों में सामिल होने के लिए करोली जाना चाहता हूँ लेकिन पुलिस ने मुझे दौसा की सीवा में प्रवेश नहीं करने दिया आज के इस रिपोर्ट में वास इतना ही अदेश और दुनिया की तमाम ख़बरों के लिए बरे नेगे नियूज 19 के साथ नवश्कार आप देख रहे हैं नियूज 19 और मैं हूँ आपके साथ स्वाधिम शा आए रुख करते हैं नियूज 19 के मौर्निंग अपडेट्स की ओर कोरोना वाइरस के दूसरी लहर से इस सवापुरा देश लड़ रहा है दिन दिन कोरोना के बढ़ते मामने अस्पताल मरीजों से भरे हुए है हर कोई दवाई बेड और ऑक्सिजन जीताने की कोशिश में लगा हुआ है जादब तर राज्यों में लॉक्टाउन लगा दिया गया है इसे पीच बड़ी खबर आ रहे है कि कोरोना के कारण दिल्ली कैपिटल्स के स्टार गेन बाज आर अश्विन आईटेल के 14 सीजन से हट गया है अश्विन ने सोचल मीडिया पर इसकी जानकारी गया राजस्थान में कोरोना महमारी की दूसरी लहर को रोकने के लिए गहलोत सरकार एक्शन के मोड में है 26 अपरेल सुवा 5 बज़े से निजी वाहनों को एक जिले से दूसरे जिले जाने पर भी रोक लगाई गई है वज़े से प्रपावी हो गई है कोरोना संक्रमितों को 36 की बिलाई इसपात सयंत रियोजना 265 टन मेडिकल ऑक्सिजन का उत्पादन कर रहा है ऐसे वक्त में बिलाई इसपात सयंतन के करमचारी हर्तार पर चले गए थे इसके बाद टूल दाउन कर आंदोनन करने वाले करमचा चार एकाई का पूरा ऑक्सिजन जबर्दस्ति बंद कर दिया था बॉयलर प्रेशर बहाए जाने की वज़़ा से स्टीन टर्पो जन्रेटर सर्ट गाउंट हो गया था इसके साथ ही सेफ्टी वाल खुल गये थे इसके कारण 25.5 में कवर्ट पावर जेमेरेशन बंद हो गय कुछ सालों में त्रिपुरा और बंगाल खो चुके वामदल के पास फिलाल सिर्फ केरल में सरकार है हाले में यहां भी विधान सभा की चुनाव संपन हुए हैं और कॉंग्रेस सत्ता चीनने की फिराक में हैं बंगाल में वामदलों के गिरावट में बहुत तेजी रही ना कि प्यारिस में से 18 लोग सभा सीते जीती हैं बाएं हाथ के स्पिनर अक्षर पटेल आइटेल 2021 की मौजोदा सीजन का पहला मैच खेलने उतरेंगे मैच जब सूपर ओवर में चला गया तब दिल्ली क्यापिटल्स ने अक्षर को गेन बाज़ी सौप ती अक्षर ने मैरेस् अक्षर पटे के कोरोना पोजिटिफ आए गया थे उसी की जगा टीम में सामिल किया गया था मौर्निंग अपडेट्स पे फिलाल के लिए बस अतना ही देश और दुनिया के तमाम खबरों के लिए बने रहे है न्यूज 19 के साथ